हेलो फ्रेंड्स, मैं Pankaj crazy GK trick के ऑनलाइन यूट्यूब प्लेटफॉर्म Root पर आप सभी का स्वागत करता हूं। तो आइए शुरू करते हैं और Indian Polity की सीरीज को आगे बढ़ाते हैं। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि लास्ट सेशन में हमने भारतीय संविधान की शेड्यूल और पार्ट से जो एमसीक्यूज पूछे जा सकते हैं एग्जाम में, उन सभी एमसीक्यूज को बहुत ही डिटेल में डिस्कस किया था। आज के इस सेशन में हम आगे बढ़ेंगे और इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में शुरुआत करेंगे संघ और उसके राज्य क्षेत्र की। यहाँ पर देखिए जो इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स है फ्रेंड्स, वो आपको कहीं ना कहीं हर पार्ट के अंदर ही पता चल जाएंगे। तो यहाँ पर हम इसे स्किप करके भारतीय संविधान के संघ और उसके राज्य क्षेत्र मतलब पार्ट एक पर आज हम यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। यह है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में पार्ट वन, जिसका नाम है Union and Its Territory. तो हम शुरू करेंगे सीक्वेंस वाइज, हम इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के जो पार्ट हैं उनको यहाँ पर समझने की कोशिश करेंगे। इसीलिए आप video में एंड तक बने रहिएगा। video पसंद आए तो video को लाइक और शेयर कर दीजिएगा। साथ ही साथ आप इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आपके लिए सारे लेक्चर यहाँ पर प्रीवियस भी आपको मिल जाएंगे। आप मेरी प्लेलिस्ट को फॉलो कर लीजिए Indian Polity की। अगर कोई भी दिक्कत आती है तो आप वहाँ पर प्रीवियस जो लेक्चर्स हैं उनको भी देख सकते हैं। और अगर आप किसी स्टेट की प्रिपरेशन कर रहे हैं, सेंट्रल में किसी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं और Indian Polity को और डेप्थ में पढ़ना चाहते हैं तो Indian Polity का आप मेरा बैच ज्वाइन कर सकते हैं, जो आपको मिल जाएगा Root एप्लीकेशन पर। आपको Root एप्लीकेशन प्ले स्टोर से जाकर आप Download कर लीजिएगा। वहां पर आपके लिए मेरा Indian Polity का बैच अवेलेबल है। यहाँ पर इस बैच के फीचर्स की बात करें तो आपको सभी क्लासेस देखिए रिकॉर्डेड फॉर्म में अवेलेबल है वहां पर। इसके अलावा आपके लिए फ्री स्टडी मटेरियल जो भी वहां पर हम डिस्कस करेंगे, टॉपिक जितने भी मैंने आपको पढ़ाए हैं, मैं पढ़ाऊंगा, उन सभी के आपको नोट्स भी पीडीएफ फॉर्म में मिल जाएंगे। हर नोट्स के बाद, हर टॉपिक के बाद आपके लिए मॉक टेस्ट भी अवेलेबल है, जहां पर आप टेस्ट लगाकर अपना रिपोर्ट कार्ड देख सकते हैं कि आपको कितना याद हुआ किसी भी टॉपिक को पढ़ने के बाद। एक ईयर की इसकी वैलिडिटी है। आप Indian Polity का कोर्स इजीली ज्वाइन कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप अदर किसी कोर्स को ज्वाइन करना चाहते हैं कि कहीं भी अगर आप कमजोर हैं, वीक है किसी भी सब्जेक्ट में, चाहे वो मैथ्स हो, इंग्लिश हो या फिर जीएस के अन्य टॉपिक हो, तो आपको Root एप्लीकेशन पर सभी अवेलेबल है, इजीली आप एक्सेस कर सकते हैं। आप Root एप्लीकेशन पर जाइए, प्ले स्टोर से इसे Download करिए और आप किसी भी कोर्स में इनरोल कर सकते हैं। अगर आप सभी जीएस के सब्जेक्ट का कंपाइलेशन चाहते हैं तो आप हमारी आरंभ बैच को भी ज्वाइन कर सकते हैं। ओके, इसके अलावा काफी सारा स्टडी मटेरियल फ्री भी है आपको, जैसे डेली करंट अफेयर की पीडीएफ भी आपको एप्लीकेशन पर ही मिल जाती है, आप वहां से कलेक्ट कर सकते हैं इजीली। आइए शुरू करते हैं। सबसे पहला टॉपिक, सबसे पहला पार्ट आज हम इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का पढ़ने वाले हैं, जिसका नाम है भाग एक। यहां पर आप समझिए, हम डिस्कस करने वाले हैं भारतीय संविधान के भाग एक को, पार्ट वन को, जो कहता है संघ और उसका राज्य क्षेत्र। संघ और उसका राज्य क्षेत्र। ओके, संघ और उसके राज्य क्षेत्र को आज हम यहां पर डिस्कस करेंगे। देखिए, अगर हम Indian Polity की बात करते हैं, कॉन्स्टिट्यूशन की बात करते हैं, तो कॉन्स्टिट्यूशन में आपको मैं शुरू से बताता आ रहा हूं कि भारतीय संविधान में हमको बाईस भाग देखने को मिलते हैं। कितने भाग देखने को मिलते हैं? बाईस भाग। ठीक है, भारतीय संविधान में बाईस भाग है। इन बाईस भागों को तीन सौ पचानवे आर्टिकल्स में डिवाइड किया गया है। तो भारतीय संविधान में अगर हम अनुच्छेद की बात करते तो ये कितने हो जाते? तीन सौ पचानवे। कितने हो जाते? तीन सौ पचानवे। बाईस भाग तीन सौ पंचानवे जो तीन सौ पचानवे आर्टिकल्स हैं वो भारतीय संविधान में बाईस भाग में बटे हुए। अब संविधान के आर्टिकल्स में या भाग में कुछ ऐसी चीजें हैं जो कि हिडन है या फिर कहीं आर्टिकल्स या भाग में मेंशन नहीं की गई, तो वो हमें देखने को मिलेगी भारतीय संविधान की अनुसूचियों में। और भारतीय संविधान में वर्तमान में अनुसूचियों की संख्या कितनी है? बारह है। हमने लास्ट सेशन में अनुसूचियों को ही डिस्कस किया था। तो यहां पर हमको पता चलता है कि भारतीय संविधान के भाग बाईस तीन सौ पंचानवे आर्टिकल्स के प्रावधान लेकर बैठे हैं और इनके अलावा <coughs> भारतीय संविधान में हमें बारह शेड्यूल्स भी देखने को मिलती है। इन्हीं बाईस भाग में से सबसे पहला भाग इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का भाग एक संघ और उसके राज्य क्षेत्र की बात करता है। किसकी बात करता है? संघ और उसके राज्य क्षेत्र की। भारत संघ और टेरिटरी जितनी भी है उसका राज्य क्षेत्र जो है उससे रिलेटेड प्रावधान हमें भाग चार में देखने को मिलेंगे। एक एक करके यहां पर, हाँ एक चीज और, भाग चार में कितने आर्टिकल इंक्लूड है ये मैंने आपको जब संविधान के भाग बताए थे, मैंने आपको कैजुअली मैंने आपको जब पहले समझाए थे तब मैंने आपको बताया था कि भाग एक में अगर हम जाते हैं भारतीय संविधान में तो article 1 से लेकर article 4 तक के प्रावधान हमें भाग एक में देखने को मिलते हैं। ओके, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में भाग एक में चार आर्टिकल्स का प्रावधान है, article 1, article 2, article 3 और article 4। किससे रिलेटेड है सारे आर्टिकल? तो ये क्योंकि पूरा भाग संघ और उसके राज्य क्षेत्र से संबंधित है तो ये आर्टिकल भी संघ और उसके राज्य क्षेत्र से संबंधित है। एक एक करके हम सभी आर्टिकल्स को पढ़ेंगे कि किस आर्टिकल में किससे रिलेटेड प्रावधान भारतीय संविधान में किया गया है। तो शुरू करते हैं, आगे आते हैं हम।
भाग एक के चार आर्टिकल्स में सबसे पहला आर्टिकल आता है संघ और उसके राज्य क्षेत्र में, जहां पर भारत संघ और राज्य क्षेत्र का वर्णन। किसका? भारत संघ और उसका राज्य क्षेत्र। इसमें तीन क्लॉज स्पेशली मेंशन किए गए, तीन सब क्लॉज दिए गए हैं। पहला सब क्लॉज जो हमें देखने को मिलता है, ठीक है, क्लॉज वन, वो कहता है भारत या इण्डिया राज्यों का संघ है। भारत या फिर इण्डिया राज्यों का संघ है, संघ होगा। यह पहला क्लॉज है पहले आर्टिकल का, भारत संघ और उसके राज्य क्षेत्र का। भारत और इण्डिया, भारत या इण्डिया राज्यों का संघ होगा, यह क्लॉज वन कहता है article 1 का। अब यहां पर इस आर्टिकल से भारत की दो डेफिनेशन हमें देखने को मिलती है। एक तो भारत का नाम पता चलता है हमें, देश का नाम पता चलता है, और दूसरा इसकी राज पद्धति के बारे में पता चलता है। भारत देश का नाम क्या है हमारे, जिसके लिए संविधान बनाया गया है, और दूसरा इसकी राज पद्धति कैसी है, शासन पद्धति कैसी है, वो पता चलता है article 1 के सब क्लॉज 1 के द्वारा, जिसमें कहा गया है भारत या इण्डिया, इण्डिया जो कि भारत है, राज्यों का संघ है। और यहां से हमें पता चलता है कि भारतीय संविधान में दे, हमारे देश के दो नाम मेंशन। कभी क्वेश्चन ऐसा पूछ ले कि भारतीय संविधान में भारत के कौन से नाम देखने को मिलते हैं, तो दो नाम देखने को मिलते हैं, एक है इण्डिया और दूसरा है भारत। भारत जो कि इण्डिया है या इण्डिया जो कि भारत है, राज्यों का संघ। तो नाम पता चल गए, दो नाम। इसके अलावा हिंदुस्तान या अदर कोई भी नाम आपको याद आ रहा हो, भारतवर्ष, आर्यावर्त, कोई भी नाम भारतीय संविधान में देखने को नहीं मिलता इण्डिया का। केवल दो नाम मिलते हैं, हिंदी में भारत और इंग्लिश का इण्डिया वर्ड, ये दो नाम मेंशन। और सेकंड, राज पद्धति के बारे में पता चलता है कि भारत जो है वो यूनियन ऑफ स्टेट होगा, राज्यों का संघ होगा। यहां पर यह चीज समझिएगा कि इण्डिया यूनियन ऑफ स्टेट है। क्या ये यूनियन ऑफ स्टेट, ना कि फेडरे, फेडरेशन ऑफ स्टेट है, ठीक है ना। तो फेडरल ऑफ स्टेट है इण्डिया और ना ही फेडरेशन ऑफ स्टेट है, दोनों का एक ही मीनिंग होता है। इण्डिया यूनियन ऑफ स्टेट है, याद रखिए। मतलब एक वर्ड है यूनियन मतलब संघ, और फेडरल का या फेडरेशन का मतलब होता है समूह।
तो इंडिया के लिए जो यूज किया गया है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में वो संघ है, न कि समूह है। अब दोनों में डिफरेंस क्या है? अगर इन दोनों में डिफरेंस समझना है तो हमें अमेरिका की संविधान की पद्धति को थोड़ा सा देखना पड़ेगा। अमेरिका फेडरल ऑफ स्टेट है, न कि यूनियन ऑफ स्टेट। ठीक है, इंडिया यूनियन ऑफ स्टेट। अब दोनों में अंतर क्या है? तो पहली चीज अमेरिका की बात करें तो फेडरल ऑफ स्टेट है, मतलब वहां के जो राज्य है, जो अमेरिका देश है ना, वहां के राज्यों के बीच की एक संधि का परिणाम। मतलब पहले क्या था कि 16 स्टेट थे, जहां पर आज आप यूएसए देख रहे हो वहां पर कभी 16 अलग-अलग छोटे-छोटे देश हुआ करते थे, 16 स्टेट बोल लेते हैं। ये जो 16 छोटे-छोटे स्टेट है कभी आपस में संधि करते हैं कि यार क्यों ना हम मिलकर एक देश बन जाए। तो ये 16 स्टेट एक साथ आते हैं, ट्रीटी करते हैं और एक देश का निर्माण करते हैं, और वो देश बनता है क्या? यूएसए। लेकिन यहां पर इनके बीच में ये संधि का परिणाम, आप समझो ये एक समझौते का परिणाम है, जो हमको देश मिल रहा है वो एक समझौते का परिणाम। इसलिए यूएसए राज्यों का समूह है, फेडरल ऑफ स्टेट, राज्यों की अपनी ऑटोनॉमी है यूएसए में, राज्यों का अपनी आइडेंटिटी है। मतलब यूएसए में, यूएसए की जो गवर्नमेंट है सेंट्रल, वो किसी भी राज्य की सीमा में परिवर्तन नहीं कर सकती, किसी भी राज्य के अधिकारों को स्पॉइल नहीं कर सकती। दोहरी नागरिकता, स्टेट की अलग सिटीजनशिप होती है, नेशनल अलग सिटीजनशिप होती है। क्यों? क्योंकि स्टेट अपने आप में एक आइडेंटिटी, क्योंकि भाई जो 16 देश एक साथ आए या 16 वो स्टेट एक साथ आए, आए तो उनको वो खुद के अधिकार बर्बाद थोड़ी होने देंगे ट्रीटी के चक्कर। तो उन्होंने बोला भैया हमारे जो सेंट्रल गवर्नमेंट बनेगी यूएसए की, वो हमारे राज्यों के किसी मामले में इंटरफेयर नहीं करेगी, परेशान नहीं करेगी और हमारी सीमा नहीं बदल सकती, नागरिकता हमारी स्टेट की अलग रहेगी, और जो न्यायालय है वो भी, उसमें भी बहुत सारी कंपनसेशन वाली चीजें हैं कि स्टेट को बहुत अधिकार दिए गए। तो इस तरह से यूएसए फेडरल ऑफ स्टेट है, समझिएगा, समूह है राज्यों का, और राज्यों की अपना अस्तित्व स्वतंत्र है, आइडेंटिटी। लेकिन भारत में इंडिया राज्यों का कोई अस्तित्व नहीं है। इंडिया में इंडिया एक लैंड एरिया है। जिस इंडिया की हम कॉन्स्टिट्यूशन में बात करते हैं एक्चुअल में वो एक लैंड एरिया की बात है। पूरा जो नक्शा आप इंडिया देख रहे हो वो पूरा एक लैंड एरिया, यही भारत है। यहां पर राज्यों की कोई अलग से आइडेंटिटी नहीं है। राज्य केवल प्रशासनिक सुविधा के आधार पर भारत में बनाए गए। राज्यों को कभी भी खत्म किया जा सकता है और राज्यों को मिलाकर कभी भी बड़ा राज्य बनाया जा सकता है, एक राज्य को तोड़कर दो राज्य बनाए जा सकते हैं। तो ये सब अधिकार सेंट्रल के पास है। क्यों? क्योंकि हम यूनियन ऑफ स्टेट है, राज्यों का संघ है इंडिया। यहाँ पर राज्यों की कोई एक आइडेंटिटी नहीं है, अपनी कोई ऑटोनॉमी नहीं है। केवल प्रशासनिक सुविधा के आधार पर हमने राज्यों का गठन किया है देश में।
तो इंडिया जो कि भारत है या भारत जो कि इंडिया है, यूनियन ऑफ स्टेट है, राज्यों का समूह है। तो ये हमारी राज पद्धति पता चलती है। प्रशासन के लिए हमने स्टेट का निर्माण किया है, बाकी हमारे पास जो है वो इंडिया या भारत, और ये राज्यों का संघ है, राज्यों से मिलकर बना। ओके, तो फर्स्ट आर्टिकल जो भारत संघ और उसके राज्य क्षेत्र की बात करता है, उसमें भारत फर्स्ट क्लॉज जो दिया है तीन क्लॉज में से, वो भारत के नाम की बात करता है और उसकी राज पद्धति की बात करता है। भारत जो कि इंडिया है, राज्यों का संघ है। यह article 1 के सब क्लॉज 1 में पता चलता है। फिर article 1 का ही सब क्लॉज 2 आता है, क्लॉज सेकेंड ये बताता है भारत के राज्य व क्षेत्र संविधान की पहली अनुसूची में, पहली अनुसूची में विनिर्दिष्ट हैं। मतलब भारत जो कि इंडिया है, इंडिया जो कि भारत है, राज्यों का संघ है। ठीक है, अब राज्य कितने हैं, कौन से हैं, यूनियन टेरिटरी कौन सी है, ये सब इसमें बताया है क्लॉज सेकंड में कि भारत के जो राज्य और क्षेत्र हैं वो संविधान की पहली अनुसूची में दिए गए हैं, उन्हीं की बात हो रही है। तो संविधान की पहली अनुसूची भारत में वर्तमान में 28 राज्य और 8 यूनियन टेरिटरीज की बात करती है। तो क्लॉज सेकंड कहता है कि भारत के राज्य व क्षेत्र संविधान की पहली अनुसूची में दिए गए। इसने नहीं बताया, इसने तो केवल इतना बोला भैया भैया मैं राज्यों से मिलकर बनूंगा, इंडिया राज्यों से मिलकर बनता है, है ना, यूनियन ऑफ स्टेट है। लेकिन राज्य और क्षेत्र कौन कौन से ये कौन बताएगा, तो इसको देखने के लिए आप देखो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के फर्स्ट शेड्यूल, तो क्लॉज सेकंड पता चलता है article 1 में। फिर आता है क्लॉज थर्ड, इंडिया जो कि भारत है, राज्यों का संघ है, लेकिन इंडिया में किस किस को शामिल किया जाएगा। ठीक है, इंडिया में या इंडिया किससे मिलकर बनेगा, किससे मिलकर बनेगा। तो यहां पर बताया गया है क्लॉज थर्ड में कि इंडिया तीन क्षेत्रों से मिलकर बनेगा। फर्स्ट पूर्ण राज्य, सेकंड केंद्र शासित प्रदेश और थर्ड अधिग्रहित क्षेत्र, अधिग्रहित क्षेत्र। इन तीन से मिलकर इंडिया बनेगा। इंडिया में इन तीन को सम्मिलित किया जाएगा, पूर्ण राज्य, केंद्र शासित प्रदेश और अधिग्रहित क्षेत्र। वर्तमान में भारत में 28 पूर्ण राज्य, यूनियन टेरिटरीज वर्तमान में 8 है और अधिग्रहित क्षेत्र भारत में कोई सा भी नहीं। मतलब किसी और देश से हमने अधिग्रहित किया हो या किसी को भारत में मिलना हो तो हमने भारत में मिला लिया उसको, ना तो वो यूनियन टेरिटरी और ना ही पूर्ण स्टेट का दर्जा मिला है, केवल वो भारत में अधिग्रहित है। तो अभी पहले कभी सिक्किम अधिग्रहित किया था और बाकी फिर बाद में उसको पूर्ण राज्य का दर्जा दे दिया गया। गोवा का भी अधिग्रहित किया गया, फिर पूर्ण राज्य का दर्जा दिया, लेकिन अभी भारत में कोई भी अधिग्रहित क्षेत्र नहीं है। ठीक है, तो ये तीन से मिलकर इंडिया बनेगा, ये क्लॉज थर्ड कहता है। फर्स्ट आर्टिकल। अब पहला तो ये बताओ कि यहां पर आपको कोई डाउट आ रहा है क्या फर्स्ट आर्टिकल में? नहीं आना चाहिए I think. ठीक है, एक और बार समझते हैं। इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में भाग एक संघ और उसके राज्य क्षेत्र की बात करता है। चार आर्टिकल का प्रावधान भाग एक में किया गया। कौन कौन से? Article 1, article 2, article 3 और आर्टिकल 4। इसमें फर्स्ट आर्टिकल कहता है भारत संघ और उसका राज्य क्षेत्र, जिसमें तीन सब क्लॉज दिए गए। सब क्लॉज 1 में भारत जो कि इंडिया है राज्यों का संघ है। सब क्लॉज 2 में भारत के राज्य क्षेत्र, राज्य या क्षेत्र संविधान की पहली अनुसूची में दिए गए। और फर्स्ट आर्टिकल के सब क्लॉज 3 में बताया गया है कि इंडिया जिसकी हम बात कर रहे हैं वो किससे मिलकर बनेगा, तो वो पूर्ण राज्य, यूनियन टेरिटरी और अधिग्रहित क्षेत्र से मिलकर बनेगा। ओके, ठीक है। अब आता है article 2. ठीक है, आगे आते हैं अनुच्छेद, ठीक है, सेकंड, अनुच्छेद सेकंड। अनुच्छेद सेकंड की बात करें तो यह कहता है भारत संघ में, संघ में नए राज्यों का प्रवेश, प्रवेश व नए राज्यों की स्थापना, नए राज्यों की स्थापना। अब ये क्या है? भारत संघ में नए राज्यों का प्रवेश और नए राज्यों की स्थापना आर्टिकल 2 के तहत की जा सकती है। अब यहां पर दो टर्म्स है इस आर्टिकल में, एक नए राज्यों का प्रवेश किया जाना भारत में और नए राज्यों की भारत में स्थापना किया जाना। अब ये क्या बला है, तो इसको ऐसे समझो, ये इंडिया है, ठीक है, आपने ऐसा कुछ इंडिया का एक मैप देखा होगा ऐसा, ठीक है, ये इंडिया है। थोड़ा सा समझ लेना है ना, क्योंकि आप समझ रहे हैं हाथ से ड्रॉ किया हुआ है तो थोड़ा सा ठीक है, पर ये एक सांकेतिक मैप है, इसको सांकेतिक ही समझना। अब क्या होता है, हमारे पड़ोसी देश है जैसे नेपाल यहाँ पर है, यहाँ पर भूटान है, फिर चीन है, यहाँ पर चाइना, यहाँ पर पाकिस्तान है, है ना, बांग्लादेश है, बीडी कर देता हूँ। अब ये भारत के पड़ोसी देश है। अब क्या होता है, अगर कोई भी, ये स्वतंत्र देश है, ऑटोनॉमी है सब, अब इनमें से कोई देश अगर भारत में मिलना चाहता है ट्रीटी के द्वारा कि भैया जैसे भूटान फॉर एग्जांपल, भूटान और नेपाल ये कभी भी ऐसे हैं जो भारत में मिल सकते हैं, आप भी जानते हैं इनके बारे में। यहाँ पे जाने के लिए ना तो कोई वीजा बराबर चाहिए आपको, नेपाल में तो बिल्कुल नहीं चाहिए, भूटान भी ऐसा ही है, भारत का कट्टर समर्थक है, तो ये कभी भी छोटे-छोटे देश है, कभी भी इंडिया में आ जाएं, क्या भरोसा। तो अगर ये देश ऐसे तो ऑटोनॉमी, अगर ये भारत को बोल देते हैं इंडियन गवर्नमेंट को कि भैया हमको आपसे मिलना है, ट्रीटी कर लो, तो ट्रीटी हो जाएगी और इनका भारत संघ में प्रवेश हो जाएगा। किसका? नए राज्यों। कौन कर सकता है? पार्लियामेंट कर सकता है। अब नए राज्यों की स्थापना, ये तो हो गई ट्रीटी। अब हमने पाकिस्तान से युद्ध किया और पाकिस्तान का कोई एक क्षेत्र हमने जीत लिया और उस क्षेत्र को हमने भारत में नए राज्य के रूप में स्थापित किया, तो ये हो गया नए राज्यों की स्थापना। article 2 के तहत कौन कर सकता है? Indian parliament. ठीक है, article 2 के तहत भारत संघ में नए राज्यों का प्रवेश किया जा सकता है और नए राज्यों की स्थापना की जा सकती है, इसे याद रखिएगा। फिर आता है article 3, यहीं के लिए लिख दूं, ठीक, अनुच्छेद 3। अब अनुच्छेद 3 क्या कहता है? अनुच्छेद 3 कहता है वर्तमान राज्यों की सीमा में परिवर्तन, नाम में परिवर्तन, नाम में परिवर्तन और सीमा में परिवर्तन। ठीक है, वर्तमान जो राज्य भारत में उसके नाम में कभी भी बदले जा सकते हैं और उसकी सीमा भी कभी भी बदली जा सकती है। अब ये इंडिया के अंदर के क्षेत्रों की बात हो रही है, क्योंकि वर्तमान में जो राज्य होंगे वो इंडिया के अंदर ही होंगे ना। article 2 जब हम बाहर से कुछ ले रहे थे, नए राज्यों का प्रवेश हो रहा था, अगर कोई ट्रीटी करके देश हमसे मिल जाता है या हम किसी के क्षेत्र को जीत लेते हैं तो वहां पे नया राज्य भी बसा सकते हैं, किसी और राज्य में भी मिला सकते हैं, तो वो नए राज्यों की स्थापना हो जाती है। article 3 कहता है वर्तमान राज्यों की नाम, वर्तमान राज्यों के नाम में परिवर्तन और सीमा में परिवर्तन।
किसको अधिकार है ये? तो ये भी इंडिया की पार्लियामेंट को अधिकार है, संसद को अधिकार है कि वर्तमान में जो राज्य है ना उसके नाम कभी भी बदले जा सकते हैं। मैंने आपको बताया था article 1 के सब क्लॉज में कि भारत, सब क्लॉज 1 में कि भारत में राज्यों का कोई स्वतंत्र अस्तित्व नहीं है, उनको कभी भी बनाया जा सकता है, कभी भी खत्म किया जा सकता है। अब वर्तमान राज्यों की सीमा में कैसे परिवर्तन होगा? जब एक राज्य टूट के दो राज्य बनेंगे, दो राज्य मिक्स होके एक राज्य बनेगा, किसी का क्षेत्र एक दूसरे में चला जाएगा, इसका अधिकार भारतीय संसद को दिया गया है, याद रखिए। नाम भी बदले जा सकते, उत्तर प्रदेश का नाम बदल के कुछ भी कर सकते, दिल्ली का नाम बदल दो, हालांकि कैपिटल है तो नहीं बदले जाते हैं, और थोड़ा सा सेंस भी होना चाहिए बदलने के लिए, ऐसा नहीं कि बिल्कुल राजस्थान का नाम बदल के करोगे क्या और क्यों बदलना है, पहचान है ना तो, लेकिन बदल सकती है। कौन बदल सकती है? पार्लियामेंट। तो ये article 3 कहता है। article 2, भारत संघ में नए राज्यों का प्रवेश व नए राज्यों की स्थापना, और article 3, वर्तमान राज्यों के नाम में परिवर्तन और उनकी सीमाओं में परिवर्तन। कौन कर सकता है? पार्लियामेंट। ये भारत के बाहर के क्षेत्रों की बात हो रही है और ये भारत के अंदर के क्षेत्रों की बात हो रही है। अब आता है article 4, इसी भाग 1 का लास्ट आर्टिकल है हमारे पास, जिसे कहा जाता है अनुच्छेद 4। क्या कहता है ये? ये article 4 कहता है कि article 2 और 3 में कुछ भी चेंजेस करना है तो उसके लिए आर्टिकल 368 के संविधान संशोधन के तहत बदलाव करने की कोई जरूरत नहीं है, बल्कि सभी पार्लियामेंट में सिंपल मेजोरिटी से सब बिल लाकर article 2 और 3 के प्रावधानों को बदला जा सकता है। क्या कहता है article 4? article 4 कहता है कि अनुच्छेद 2 और 3 के प्रावधानों को प्रावधानों को साधारण बहुमत बहुमत से संसद में बदला जा सकता है, बदला जा सकता है। इसके लिए आर्टिकल 368 के तहत जो संविधान संशोधन है उसकी प्रोसीजर की जरूरत नहीं है। वैसे कॉन्स्टिट्यूशन में कहीं भी कुछ भी चेंजेस करना है, आर्टिकल में कुछ भी चेंजेस करना है तो पार्लियामेंट को संविधान संशोधन करना पड़ेगा, ये चीज हमने हमेशा पढ़ी है। लेकिन आर्टिकल 4 इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का खुद ही बोल रहा है कि भैया अगर article 2 और article 3 में कुछ चेंज होता है तो इसके लिए आपको संविधान संशोधन की प्रोसेस नहीं लाना, इसके लिए आप सिंपल मेजोरिटी से ऐसा बिल पार्लियामेंट में पास करवाओ और article 2 और 3 में चेंज कर लो।
सर चेंज कैसा? तो चेंज कैसा मैं बता देता हूं। आज भूटान हमारे साथ मिलने के लिए तैयार हो जाता है, तो हमारा तो क्षेत्र बढ़ रहा है ना, बढ़ेगा ना क्षेत्र। तो ऐसी कंडीशन में हमको, हाँ अब समझना, जब ये आर्टिकल चेंज होंगे ये वाले, तो अनुसूची एक भी चेंज होगी, लेकिन उसके लिए संविधान संशोधन की अलग से जरूरत नहीं पड़ेगी। फॉर एग्जाम्पल भूटान अगर भारत से मिलना चाहता है तो हमने ट्रीटी कर ली, अब इसको भारत में मिला दिया, एक नया राज्य बना दिया, तो यह राज्य का प्रवेश तो हो गया, लेकिन अनुसूची एक बदलेगा, आर्टिकल एक बदलेगा। तो इस कंडीशन में अनुसूची में बस लिख देंगे कि भैया नया हमने जोड़ा है, लेकिन इसके लिए संविधान संशोधन नहीं करना। सिंपल मेजोरिटी से पार्लियामेंट में ऐसा बिल लाकर यह परिवर्तन किया जा सकता है। सेम अगर उत्तर प्रदेश राज्य को तोड़कर दो राज्य बना देते हैं, एक कर दो यूपी और एक कर दो पूर्वांचल, चलो मान लेते हैं ना पूर्वांचल, तो अब राज्य बढ़ गए, लेकिन इसके लिए संविधान संशोधन 368 के तहत नहीं होगा, क्योंकि आर्टिकल 4 खुद बोल रहा है कि अगर इसमें कुछ चेंज करना है पार्लियामेंट को तो पार्लियामेंट में सिंपल मेजोरिटी से ऐसे बिल को पास कराओ और आप राज्यों के नाम सीमा में परिवर्तन कर दो, राज्यों को तोड़ दो, दो राज्यों को मर्ज कर दो, सिंपल मेजोरिटी से पार्लियामेंट में आप ये काम कर सकते हो। इसके लिए संविधान संशोधन की प्रोसीजर की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो चार आर्टिकल यहां पर आपको इजीली समझ में आ जाना चाहिए, भाग एक आपको इजीली समझ में आ जाना चाहिए। भाग एक संघ और उसका राज्य क्षेत्र, चार आर्टिकल में पहला आर्टिकल संघ और उसके राज्य क्षेत्र की बात करता है, जिसमें हमने तीन क्लॉज पढ़े। दूसरा आर्टिकल बोलता है भारत संघ में नए राज्यों का प्रवेश और नए राज्यों की स्थापना। तीसरा आर्टिकल कहता है वर्तमान राज्यों के नाम और सीमाओं में परिवर्तन का पार्लियामेंट का अधिकार है। आर्टिकल 4 कहता है कि आर्टिकल 2 और 3 में अगर कुछ भी चेंजेस करना है तो इसके लिए संविधान संशोधन की जरूरत नहीं है, पार्लियामेंट में सिंपल मेजोरिटी से ऐसा प्रस्ताव पास करवाकर सभी आर्टिकल 2 और 3 के प्रावधानों को बदला जा सकता है। ओके, तो यहां पर मैंने आपको फर्स्ट पार्ट इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का इजी वे में समझाने की कोशिश की। इसकी डिटेल्ड, ये तो अभी मैंने इसे समझा दिया, लेकिन इसकी डिटेलिंग को हम बाद में देखेंगे हमारे पास क्या-क्या है नेक्स्ट सेशन में। आज हम इसके कुछ कैजुअल क्वेश्चन पर डिस्कस कर लेते हैं, फिर हम नेक्स्ट सेशन में मिलेंगे तो एक बार पूरी इसकी थ्योरी सेक्शन को कवर करेंगे हमारी पीपीटी पर। आते हैं हम कुछ चार पांच क्वेश्चन देख लेते हैं, वैसे आपको समझ में आ गए होंगे तो आप इजीली लगा लो। पहला देखिए, राज्य और संघ शासित क्षेत्रों के नाम भारतीय संविधान की किस अनुसूची में उल्लेखित है? तो आपको पता है सब क्लॉज 2।
भारत के राज्य और संघ राज्य क्षेत्रों का उल्लेख फर्स्ट अनुसूची में किया गया है, पहली अनुसूची में निर्दिष्ट। इजी, ठीक। राज्यों के नाम सीमाओं में परिवर्तन से संबंधित प्रस्ताव किसकी पूर्व अनुमति से संसद में रखा जा सकता है? तो देखिए article 3 का अगर कोई भी प्रावधान पार्लियामेंट में सिंपल मेजोरिटी से पास करवाना है तो उसे प्रेसिडेंट पार्लियामेंट में रखते हैं, इसको ध्यान रखना, तो आंसर सी हो जाएगा। ठीक है, ऐसा प्रस्ताव जो राज्यों के नाम या सीमा में परिवर्तन की बात करता है वो पार्लियामेंट में भारत के राष्ट्रपति के द्वारा ही रखे जा सकते हैं, अन्य किसी के द्वारा नहीं रखे जा सकते। इजी। देखो किसी भी राज्य की सीमा नाम में परिवर्तन करने की इच्छा तो सेंट्रल कैबिनेट की होगी, मंत्रिपरिषद की होगी, सरकार की होगी, लेकिन सरकार खुद पार्लियामेंट में नहीं लेके आ सकती वो बिल। सरकार भेजेगी प्रेसिडेंट को और प्रेसिडेंट उसको रखेंगे पार्लियामेंट। ठीक है, ये article 3 का प्रावधान। किन अनुच्छेदों के उपबंध में किया गया परिवर्तन आर्टिकल 368 के संविधान संशोधन के दायरे में नहीं आता? इजीली बता दोगे कौन सा है? article 2 और article 3। इन आर्टिकल्स के उपबंधों में किया गया परिवर्तन आर्टिकल 368 के दायरे से बाहर है, ये आर्टिकल 4 प्रावधान करता है। तो आंसर हो जाएगा आंसर इजी। निम्नलिखित में से भाषा के आधार पर बनने वाला पहला राज्य कौन सा है? तो ये हमें आगे पढ़ने को मिलेगा। भारत में भाषा के आधार पर आजादी के बाद जो सबसे पहला राज्य बना था वो आंध्र प्रदेश है। ये बना था 1953। भाषा के आधार पर बनने वाला भारत का पहला राज्य कौन? आंध्र प्रदेश। भारत के संविधान का कौन सा अनुच्छेद भारत में एक नए राज्य के गठन के लिए दिया गया? तो भारत में अगर नए राज्यों का गठन करना है भारत के अंदर तो article 3 कर सकता है, एक राज्य को तोड़ो और नए राज्यों का गठन करो। लास्ट क्वेश्चन देख लेते हैं हम। भारत 28 राज्य और देश देश केंद्र शासित प्रदेशों के साथ एक यूनियन यूनियन ऑफ स्टेट है या संघीय गणराज्य है। तो भारत में 28 स्टेट है और 8 Union Territory है वर्तमान में, याद। ओके, इसके थ्योरी सेक्शन पर हम कल चलेंगे, कल पूरी थ्योरी डिस्कस करेंगे एक बार फिर से और फिर देखेंगे हम उसके आगे। सेशन अगर आपको आज का अच्छा लगा हो तो video को आप लाइक और शेयर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। फिर मुलाकात करेंगे नेक्स्ट टॉपिक में, तब तक अपना ख्याल रखिए। जय हिंद, जय भारत।